Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि a man of mass m having a bag of mass small m, ये आदमी है, इसके पास स्मॉल एम का बैग है, ये स्लिप कर जाता है टॉल बिल्डिंग से जिसकी हाइट एच है। बिल्डिंग की हाइट क्या है? एच है। जब ये एच हाइट तक आता है, सम स्मॉल एच हाइट तक आता है, तब इसको क्या फील होता है कि इसके पास बैग है और वो बैग को सेव करने, अपने आप को सेव करने के लिए उस, वो देखता है कि नीचे एक पॉन्ड है, तो वो बैग को इस डायरेक्शन में फेंकता है और किस वेलोसिटी से फेंके सच that ये जाके मैन जो है वो पॉन्ड में गिरे। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि what is the minimum horizontal velocity imparted to the bag so that the man lands in the water. Second part ये पूछा है कि जो बैग लैंड करेगा वो कहाँ जाके लैंड करेगा, where will the bag land. तो हम कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? Let us suppose ये हाइट एच है और ये हाइट क्या है, स्मॉल एच है। तो ये इस एच हाइट पे मोमेंटम कंजर्व होगा। यहाँ तक एक्स डायरेक्शन में कोई मूवमेंट नहीं था, ना कोई एक्सटर्नल फोर्स था। वाई में एक ग्रेविटेशनल फोर्स इस मैन के ऊपर लग रहा है, वो एम जी का लग रहा है। यदि इसका मास एम है, इसका मास स्मॉल एम है, तो कैपिटल एम प्लस एम जी, इसका ग्रेविटेशनल फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में हमारा मोमेंटम कंजर्व नहीं होगा क्योंकि, क्योंकि यहाँ पे एक एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है। बट एक्स डायरेक्शन में या फिर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हमारा मोमेंटम कंजर्व होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ कोई नेट फोर्स नहीं लग रहा है। तो मोमेंटम कंजर्वेशन से हम क्या लिख सकते हैं, बैग का मास स्मॉल एम है, लेट अस सपोज बैग की वेलोसिटी स्मॉल we है, this initial momentum is equal to final momentum, वो क्या हो जाएगा, capital M into capital V. Let us suppose जो कैपिटल एम की वेलोसिटी है वो कैपिटल वी है और स्मॉल एम की वेलोसिटी मीन्स ये स्मॉल एम क्या है, ये बैग है और कैपिटल एम क्या है, मैन का मास है। तो इसकी वेलोसिटी कैपिटल वी है और इसकी वेलोसिटी हमने स्मॉल we मान ली। ये कैसे मोमेंटम कंजर्व हुआ, इनिशियल मोमेंटम क्या था, जीरो था, तो फाइनल मोमेंटम क्या हो जाएगा, mass momentum of small m plus momentum of capital M. It implies कि momentum of small m is equal to minus of momentum of capital M. Minus होने का मतलब है कि दोनों का डायरेक्शन क्या होगा, अपोजिट होगा। यदि ये आदमी इधर जा रहा है तो बैग किधर जाएगा, इस डायरेक्शन में जाएगा। दोनों का मोमेंटम निगेटिव होने का मतलब क्या है कि जो डायरेक्शन है वो अपोजिट होगी। इट इम्प्लाइज दैट कि small m into v is equal to minus of capital M V. इसको मैग्नीट्यूड फॉर्म में लिखेंगे तो ये लिख देंगे M V is equal to M V.
तो यहाँ से वेलोसिटी हमारे पास जो आ गई, जिस वेलोसिटी से मैन थ्रो करेगा उस बैग को, वो हमारे पास ये आ गई, small v is equal to capital M by small m into v. अब ये v कहाँ से निकलेगा, v निकालने के लिए हम कैसे कर देंगे, ये डिस्टेंस क्या है, x है, पॉन्ड x डिस्टेंस के बाद है, तो इट मीन्स दैट कि x इज इक्वल टू, यहाँ x डायरेक्शन में इक्वेशन ऑफ मोशन अप्लाई करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, x is equal to v horizontal velocity into time taken to come at come to the ground. ये हमारे पास वो टाइम टेकन लग गया। और कैपिटल वी क्या है, इसकी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है, तो ये मैं लिख देता हूँ यहाँ पे क्या है, ये हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है। अब हमारे पास सब कुछ पता है, कैपिटल वी जो है तो यहाँ से हम कैपिटल वी निकाल लेंगे, वो हो जाएगा x by T. X distance हमको गिवन है, हमें सिर्फ क्या चाहिए, टाइम चाहिए। यदि हम टाइम किसी तरीके से निकाल लें तो हम स्मॉल we निकाल सकते हैं, एम बाई एम और कैपिटल वी की वैल्यू यहाँ से सब्स्टिट्यूट कर देंगे। तो टाइम कैसे निकलेगा हमारे पास, तो time taken to hit the ground, hit या come to the ground, hit the ground. तो ग्राउंड ये एच हाइट से फॉल कर रहा है, तो इस हाइट तक हिट करने के लिए कितना टाइम लगेगा, वो क्या हो जाएगा, इक्वेशन ऑफ मोशन, ये टोटल हाइट कितना है एच, तो h is equal to initially क्या रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है, इनिशियल वेलोसिटी इसका जीरो है, zero plus half G T square. तो यहाँ से जो टाइम लगेगा वो निकल जाएगा root two H by G. ये time taken to hit the ground था। तो time taken to come at height h means capital H height से स्मॉल एच हाइट तक आने में ये जो टाइम लगेगा, इतना टाइम जो लगेगा, लेट अस सपोज ये सम टी टू है और ये वाला टाइम लेट अस सपोज हमारा टी वन था, ये पूरा एच हाइट यहाँ से यहाँ तक आने में जो टाइम लगेगा वो पूरा टाइम है, उसमें से ये टाइम माइनस कर देंगे तो एच हाइट से ग्राउंड तक आने की टाइम निकल जाएगी और वही हमको यहाँ चाहिए था। तो हम निकाल लेंगे कि time taken to come at height small h, तो ये टाइम क्या लग जाएगा हमारे पास, ये लग जाएगा T two is equal to root two H minus H divided by G. तो अब हम निकालेंगे total time taken Total time taken to fly, कहाँ से फ्लाई करेगा? एच हाइट से फ्लाई करेगा। एच हाइट से फ्लाई करते हुए पॉन्ड में गिरेगा। तो लिखते हैं कि टाइम टेकन टू फ्लाई, ये ब्रैकेट में लिख देते हैं फ्रॉम हाइट स्मॉल एच। तो ये क्या आ जाएगा? T one minus T two. तो ये क्या हो जाएगी? Root two h by g minus root two h minus h divided by g. तो यहाँ से हम root two by g common ले सकते हैं, तो ये हो जाएगा हमारे पास root h minus root over h minus h. तो ये हमारे पास टाइम लग गया। अब हमें यहाँ पे v की x के बाद ये t को सब्स्टिट्यूट कर देंगे तो ये x time taken to fly हमने निकाल लिया, वो क्या आ गया हमारे पास? Root two by g root over h minus root over h minus h, यही आया था, हाँ यहाँ से ये आया था। तो ये हमने निकाल लिया। हमें पूछा गया किस वेलोसिटी से हम इसको बैग को थ्रो करेंगे सच दैट पॉन्ड में जाके गिरेंगे, तो वो जो वेलोसिटी हो जाएगी m by small m capital V. तो वो जो वेलोसिटी आएगी जिस वेलोसिटी से हम थ्रो करेंगे वो capital M by small m into v, और v is equal to क्या था? X by t. तो यहाँ से लिख लेंगे this is equal to capital M by small m x by t. Time हमने यहाँ से निकाल रखा है तो ये हो जाएगा capital M by small m into x. Time हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देंगे। टाइम क्या है? Root two by g root h minus root h minus h. तो यहाँ से जो हमारे पास वेलोसिटी निकल के आएगी वो कुछ इस तरीके से होगी, capital M by small m root g by two x divided by root h minus root h minus h. तो ये हमारे पास वेलोसिटी निकल के आ गई, ये जो हमारी निकल के आई वो वेलोसिटी निकल के आ गई। इसके बाद हमें क्या निकालना है? इसके बाद हमें निकालना है ये वो वाली वेलोसिटी है जिस वेलोसिटी से वो बैग को थ्रो करेगा सच दैट वो पॉइंट में जाके गिर जाए, पॉइंट में गिरे, हार्ड सरफेस पे ना गिरे।
तो अभी निकालना है कि बैग जो है इस वेलोसिटी से फेंक तो दिया, बट वो जाके कहाँ लैंड करेगा, वो हम कैसे निकाल लें। तो हमारा क्या होगा, जो CENTRE OF MASS होगा, क्योंकि एक्स डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं लग रहा है, तो CENTRE OF MASS इस स्मॉल एम और कैपिटल एम का जो CENTRE OF MASS होगा वो एक्स डायरेक्शन में सेम रहेगा, वो चेंज नहीं होने वाला है। तो वहाँ से हम ये निकाल सकते हैं कि कहाँ पे जाके लैंड करा होगा। तो वो हम कैसे निकाल लेंगे, जो हमारा CENTRE OF MASS होगा वो चेंज नहीं होगा एक्स डायरेक्शन में। कैपिटल एम मास जो है वो एक्स डिस्टेंस पे जाके गिर गया है, एक्स डिस्टेंस बाद पॉन्ड है तो ये कैपिटल एम एक्स डिस्टेंस तक गया है। तो लेट अस सपोज जो स्मॉल एम है सम एक्स डैश डिस्टेंस तक गया होगा, divided by sum of masses which is capital M by small M. तो यहाँ से जो हमारे पास एक्स डैश आएगा वो आ जाएगा capital M by small M with a negative sign. ये हमारा एक्स डैश आ जाएगा इतना एक्स, यहाँ से जो हमारा एक्स डैश आ जाएगा ये आ जाएगा। एक्स डैश निगेटिव आने का मतलब क्या है कि एक्स हमारा पॉजिटिव था, ये डायरेक्शन पॉजिटिव है, तो एक्स डैश जो है इस डायरेक्शन में आया है, सब निगेटिव एक्स डायरेक्शन में आया है, जो कि कितना है x dash minus M by small M by x. तो ये जो है हमारे पास डिस्टेंस आ गई, यहाँ बैक जाके लैंड करेगा। तो ये भी हमने निकाल रखा है यहाँ पे, ये भी हमने निकाल लिया। और यही हमसे दोनों चीज़ पूछा गया था, वेलोसिटी और डिस्टेंस कहाँ जाके लैंड करेगा।